नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, पूरी दुनिया में जो मेजर कंट्रीज है तो इनके बीच हाइपरसोनिक वेपन्स को लेकर के एक रेस लगी हुई है, लेकिन इस रेस में अमेरिका, चाइना और भारत जैसे जो बड़े कंट्री हैं वे सबसे आगे हैं। और हमसे पहले रशिया जैसी कंट्री इन हाइपरसोनिक वेपन्स को तैयार करके यूक्रेन जैसे वॉर में इनको इस्तेमाल भी कर चुकी है। तो इसी सब के बीच हाल ही में कुछ दिन पहले अमेरिका ने भी अपनी हाइपरसोनिक वेपन्स को सफलतापूर्वक टेस्ट किया था और इस सब के बाद जो यूएस की मिलिट्री है, यूएस कांग्रेस है और इनका जो मीडिया है, ये भारत के भी हाइपरसोनिक वेपन्स को लेकर के लगातार अपनी जो रिपोर्ट्स हैं वे दे चुके हैं और साथ ही साथ ये हमारे प्रोग्राम को काफ़ी ज़्यादा क्लोजली वॉच भी करते हैं। तो इन्होंने अपनी इन खुद की रिपोर्ट्स में ये भी कहा है कि भारत के हाइपरसोनिक प्रोग्राम का जो सक्सेस रेट है तो उसके कारण भारत का जो हाइपरसोनिक प्रोग्राम है वो यूएस के हाइपरसोनिक प्रोग्राम के मुकाबले कहीं ज़्यादा मैच्योर और साथ में आगे है। तो इसका पूरा जो क्रेडिट है वो हमारी प्यारी Drdo और साथ में उनके जो वैज्ञानिक है उनको जाता है। तो इसी सब के बीच में अपडेट किया गया है कि Drdo ने जो चौथा HSTDV vehicle है तो उसके ऊपर काम शुरू कर दिया है और उसका जो फैब्रिकेशन यानी कि निर्माण है वो भी अब शुरू हो चुका है। और इसी सब के बीच में Drdo ने इस चौथे प्रोटोटाइप के लिए सिग्नल कंडीशनिंग सिस्टम की खरीद भी शुरू कर दी है, जो इस हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन व्हीकल के सेंसर और साथ में इसके जो सिस्टम है उनके बीच एक इंटरफेस का काम करेगा। और इसके बाद हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन व्हीकल का ये चौथा प्रोटोटाइप इस साल अपने हाई स्पीड और लॉन्ग एंड्योरेंस के जो टेस्ट है उनको भी कंडक्ट करेगा। और इसी सब के बीच में ये भी रिपोर्ट किया गया है कि हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन व्हीकल की जो टेक्नोलॉजी है तो इससे भारत लगभग दो हाइपरसोनिक मिसाइल्स को बनाएगा, जिसमें से एक मिसाइल की जो रेंज है वो 2500 किलोमीटर तक होगी और इस मिसाइल को 2025 तक सेना में कमीशन करने का प्लान किया गया है। और इस प्रोग्राम के तहत एक और सेकंड मिसाइल को बनाया जाएगा तो उस मिसाइल की जो रेंज है वो लगभग 700 किलोमीटर के आसपास होगी। और इस मिसाइल की सबसे ज़्यादा खास बात ये होगी कि इससे हमारे फाइटर जेट और साथ में जो एयरक्राफ्ट है उनसे भी लॉन्च किया जा सकता होगा। तो अगर आप HSTDV यानी कि हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेशन व्हीकल को देखते हैं तो कुछ लोग इसको एक वेपन मान लेते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर इसका जो प्राइमरी यूज़ है वो हम एक स्क्रैमजेट इंजन को डेवलप करने के लिए कर रहे हैं, जो कि अब काफ़ी ज़्यादा मैच्योर भी हो चुका है और साथ ही साथ अब उसका इस्तेमाल हमारे जो भविष्य के हाइपरसोनिक वेपन्स है उनके अंदर किया जा सकता होगा। तो इसके बाद हमारी Drdo के द्वारा 6 से लेकर के 7 जून तक एक और इंपॉर्टेंट और साथ में इंटरेस्टिंग नोटम एरिया वार्निंग को जारी किया गया है और इसकी जो लेंथ है वो 3300 किलोमीटर के आसपास है, जो ऑलमोस्ट यूएस का जो मिलिट्री बेस है जिसे हम सब डिएगो गार्सिया के नाम से जानते हैं उसके पास ही पड़ती है।
तो Drdo इस एरिया में अग्नि फोर का जो प्राइम वेरिएंट है, वेदा सिस्टम है और हमारी जो के फोर जैसी S L B M missile है, इनके टेस्ट को कर सकती है। इनके काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर चांसेस है क्योंकि इनकी जो रेंज है वो इस नोटम एरिया वार्निंग के बराबर ही पड़ती है। साथ ही साथ तो इसके बाद अगर आप हाइपरसोनिक वेपन्स के प्रोग्राम को देखते हैं तो उसमें आपको मेनली दो टाइप की जो मिसाइलें हैं वे देखने को मिलेगी, जिसमें से एक को हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल कहते हैं और एक को हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल कहते हैं। तो भारत दोनों तरह के जो सिस्टम है उसको बनाने की कोशिश कर रहा है। तो इसमें से हमारे पास जो हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल है तो उसके तौर पर Brahmos 2 होगी और हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल के तौर पर हम H G V two zero two F के ऊपर काम कर रहे हैं। तो अगर आप हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल को देखते हैं तो इसके ऊपर भारत ने थोड़ा सा लेट काम शुरू किया था, लेकिन इसकी भरपाई हमने ऐसे की है कि इसको बनाने का जो काम है वो हमारी एक प्राइवेट कंपनी को दे दिया है और इसके प्रोटोटाइप को बनाने के जो फंड्स है तो उनका 70% हमारी गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाएगा। तो दोस्तों इस सब के ऊपर आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अब आप मुझे जाकर के इंस्टाग्राम और ट्विटर के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं, दोनों की आईडी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना।